दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं टीम इंडिया इस बार वर्ल्ड कप की चैंपियन बने तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, अपने बल्ले से तूफानी शतक जड़कर अफगानिस्तान के जबड़े से जीत छीन लाए Maxwell तो पूरी दुनिया उनकी मुरीद हो गई, जहां तक कि अब पूरा भारत भी उनका दीवाना हो गया है। जहां अब खुद सचिन तेंदुलकर से लेकर महेंद्र सिंह धोनी, इरफान पठान से लेकर किंग कोहली तक कई बड़े बड़े भारतीय दिग्गजों ने Maxwell की तारीफों के पुल बांधते हुए जो कहा, उनकी बातें सुनकर तो सच में आपके दिल में भी Maxwell के लिए इज्जत कई गुना बढ़ जाएगी। तो आखिर क्यों Maxwell के चमत्कार पर फिदा हुआ हर कोई, उन सभी भारतीय दिग्गजों के बयान तो हम आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि Maxwell, रोहित और विराट में कौन सबसे महान बल्लेबाज है, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, वानखेड़े के मैदान पर ऑस्ट्रेलिया और अफगानिस्तान के बीच ऐसा कांटे का मुकाबला खेला गया जिसमें अफगानिस्तान पांच बल्कि विश्व चैंपियन ऑस्ट्रेलिया को हराने वाली थी, लेकिन तभी केवल एक खिलाड़ी पूरे पूरे अफगानिस्तान पर भारी पड़ा। जी हां, दरअसल जब मुकाबला शुरू हुआ तो ऑस्ट्रेलिया आसानी से जीतने वाली थी, लेकिन फिर अफगानी बल्लेबाजों ने अपने बल्ले से तहलका मचाते हुए दो सौ इक्यानवे रन बना डाले। ibrahim zadran ने सबसे अधिक एक सौ उनतीस रन बनाए, तो फिर इसका पीछा करते हुए ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाजी क्रम को अफगानिस्तान ने तहस नहस कर दिया। हालात ऐसे थे कि ऑस्ट्रेलिया ने अपने छह बल्लेबाजों को केवल सतासी रनों पर ही गंवा दिया था। अब यहां से कौन सोच सकता है कि ऑस्ट्रेलिया डेढ़ सौ रन भी बना पाएगी, लेकिन सलाम glenn maxwell को ऐसे ही नहीं पूरी दुनिया उन्हें the big show बोलती है। आज उन्होंने दिखाया कि आखिर उन्हें ये नाम क्यों मिला है। अकेले मोर्चा संभालते हुए उन्होंने पहले चवालीस गेंद पर अपना अर्धशतक पूरा किया, अपनी टीम को संभाला और संभाल कर जीत की तरफ बढ़ाना शुरू किया तो देखते ही देखते कब उन्होंने अफगानिस्तान के जबड़े से जीत को छीन लिया पता ही नहीं चला। उन्हें चोट लग गई थी, ठीक से चला भी नहीं जा रहा था, लेकिन जज्बा तो उनमें था अपनी टीम को जीत दिलाने का, और उसने Maxwell को इतिहास का सबसे खतरनाक खिलाड़ी बना दिया। इस खिलाड़ी ने चौके छक्कों की आंधी लाते हुए केवल छिहत्तर गेंद पर अपना तूफानी शतक पूरा किया, तो उसके बाद भी हार मानना उन्होंने सीखा ही नहीं। एक सौ पांच गेंद पर ही डेढ़ सौ का आंकड़ा पार किया, तो फिर Maxwell की गाड़ी तब थमी जब ऑस्ट्रेलिया जीत के मुकाम पर था और उन्होंने अकेले ही अफगानिस्तान को रौंद कर पूरी दुनिया में हड़कंप मचा दिया। जहां उनकी अद्भुत बल्लेबाजी पर तो हर कोई फिदा हो गया, तो वहीं पूरी दुनिया उनकी तारीफ कर रही थी। यहां तक कि कई बड़े-बड़े भारतीय दिग्गजों ने तो अब Maxwell को लेकर जो कहा सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे। जी हां दोस्तों, सबसे पहले तो इरफान पठान की भी आंखें फटी की फटी रह गईं। उन्होंने कहा कि पूरी दुनिया में यह करिश्मा केवल Maxwell ही कर सकते हैं। अफगानिस्तान जीत की गद्दी पर बैठा हुआ था, लेकिन Maxwell ने अपने बल्ले से तो इतिहास ही रच दिया। जिस तरीके से उन्होंने बल्लेबाजी की है, मैं अभी से हैरान हूं कि आखिर इतने दबाव के बीच कोई खिलाड़ी इतनी खतरनाक बल्लेबाजी कैसे कर सकता है। Maxwell मुझे लगता है इस दुनिया से ही नहीं बल्कि उन्हें अल्लाह ने अलग ही तरीके से बनाया है। यहाँ तक कि महेंद्र सिंह धोनी भी उन्हें सलाम करने को मजबूर हो गए। उन्होंने कहा कि Maxwell जैसे खिलाड़ी का टीम में होना आपको दुनिया की सबसे लीथल टीम बना देता है। आपने आज देख ही लिया किस तरीके से उन्होंने हारे हुए मैच में अपनी टीम को जीत दिला दी है। यह दिखाता है कि ये खिलाड़ी किस काबिल है, ऐसे ही नहीं उन्हें इतना खतरनाक माना जाता है। इसका गवाह पूरी दुनिया बनी है। कौन बोल सकता है कि ऑस्ट्रेलिया जीतेगा, लेकिन उन्होंने न केवल इतिहास लिखा बल्कि बताया कि उन्हें कमजोर नहीं समझा जा सकता। तो वहीं खुद god of cricket Sachin Tendulkar भी दंग रह गए। उन्होंने कह दिया कि Maxwell जैसा खिलाड़ी ऑस्ट्रेलिया ने कभी प्रोड्यूस ही नहीं किया है। उनके पास बहुत बड़े-बड़े दिग्गज नाम है, लेकिन जो सतासी रनों पर छह बल्लेबाजों को गंवाने के बाद अपनी टीम को दो सौ रनों के स्कोर तक ले जाकर जीत दिलाए, ऐसा कर पाना तो शायद किसी के भी बस की बात नहीं है। Maxwell बेहद स्पेशल खिलाड़ी हैं। वेल डन मैक्सी, आपने कमाल ही कर दिया, हर किसी को आप पर गर्व है। केवल इतना ही नहीं, किंग कोहली भी खुशी से झूम उठे। Maxwell को सिराखों पर बिठाते हुए उन्होंने कह दिया कि यह है the big show, Glenn Maxwell का असली पावर, जो हार के मुकाम से भी जीत को छीन लाता है। वेल डन Maxwell, आपने तो दिल ही जीत लिया। किसने सोचा था कि ऑस्ट्रेलिया जीतेगा, वो तो हार ही मान चुके थे, सारी उम्मीदें खत्म थी, लेकिन आपने न केवल उन उम्मीदों को जिंदा किया बल्कि ऑस्ट्रेलिया को तो ऐतिहासिक जीत दिलाई। आपका ये अंदाज और ये पारी कोई कभी नहीं भूलेगा। तो दोस्तों, सच में glenn Maxwell ने तो हर किसी का दिल ही जीत लिया। लेकिन अब आपको क्या लगता है कि glenn Maxwell, rohitsharma और viratkohli को कौन दुनिया का सबसे खतरनाक बल्लेबाज है? नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, the big show Glenn Maxwell के आगे नतमस्तक हुआ केवल अफगानिस्तान ही नहीं बल्कि पूरा क्रिकेट जगत। दो सौ बानवे रनों का पीछा करते हुए जब ऑस्ट्रेलिया ने सतासी पर ही छह बल्लेबाजों को गंवा दिया था, तब Maxwell का बल्ला इस कदर गरजा कि जीत और हार की परिभाषा को ही बदल कर रख दिया। तो आखिर कैसे हार के मुकाम पर खड़ी ऑस्ट्रेलिया को जीत की दहलीज के पार ले गए Maxwell? अपने बल्ले से कैसे उन्होंने ऐतिहासिक पारी खेलते हुए अफगानिस्तान को सेमीफाइनल से बाहर कर दिया? कैसे उनका तूफानी शतक अब इतिहास के पन्नों में लिखा जा चुका है। इस रोमांचक मुकाबले की पूरी हाईलाइट तो हम आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि Maxwell, कोहली और रोहित में कौन सबसे महान बल्लेबाज है? नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में सेमीफाइनल की आखिरी जंग के लिए अफगानिस्तान जी जान लगाकर ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मैदान पर उतरी। अफगानिस्तान ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला कर लिया। अपनी टीम को तूफानी शुरुआत दिलाने के लिए रहमानुल्लाह गुरबाज के साथ ibrahim zadran की जोड़ी मैदान में गदर मचाने उतरी। उनके सामने ऑस्ट्रेलिया के खूंखार गेंदबाज तबाही मचाने के लिए खड़े थे, लेकिन शुरू से इन दोनों ही खिलाड़ियों ने आक्रामक रुख अपनाना शुरू कर दिया था और टीम के स्कोर को छह ओवरों में तीस रनों तक पहुंचा दिया था। दोनों बल्लेबाज शानदार बैटिंग कर रहे थे, लेकिन टीम के लिए आठवां ओवर लेकर आए जोश हेजलवुड ने गुरबाज को अपने जाल में फंसाकर अफगानिस्तान को पहला झटका दे दिया। इक्कीस रन बनाकर पवेलियन लौट गए। अब बल्लेबाजी करने रहमान शाह आ चुके थे। ibrahim zadran अपने आक्रामक अंदाज में आगे बढ़े जा रहे थे। दस ओवर के पावर प्ले में अफगानिस्तान ने छियालीस रन बना लिए। ऑस्ट्रेलिया ने वापसी करनी शुरू कर दी थी। ऐसा लग रहा था कि अफगानिस्तान पर दबाव बढ़ रहा है। ibrahim zadran अपनी ही लय में पारी को आगे बढ़ा रहे थे। देखते ही देखते उन्होंने एक बेहतरीन चौके की बदौलत उनसठ गेंद पर अपना अर्धशतक पूरा कर लिया। इक्कीस ओवर आते आते उन दोनों ने अपनी टीम को सौ रनों के पास पहुंचा दिया। अब जरूरत थी रनों की रफ्तार में इजाफा करने की और ऐसा ही हमें देखने को मिला। लेकिन आक्रामक शॉट लगाने के प्रयास में रहमत शाह भी glenn Maxwell का शिकार हो गए। चवालीस गेंद में तीस रन बनाकर वो भी चलते बने। उनके आउट होने के बाद अब कप्तान हशमतुल्लाह शहीदी पर अपनी टीम की जिम्मेदारी आ चुकी थी। दूसरी तरफ जादरान अलग ही ढंग से बल्लेबाजी कर रहे थे। उन्हें रोकने का हर एक प्लान ऑस्ट्रेलिया का फ्लॉप हुआ था। इकतीसवां ओवर लेकर आए एडम जंपा को लगातार दो गेंद पर दो चौके जड़कर जादरान और शहीदी ने अपनी टीम को डेढ़ सौ रनों के पार पहुंचा दिया।
उनके बीच एक मैच विनिंग पार्टनरशिप पनप रही थी। ऑस्ट्रेलिया किसी भी कीमत पर विकेटों की तलाश में थी, इसलिए उन्हें अब सबसे बड़े गेंदबाज मिचेल स्टार्क को आक्रमण में उतारा और उन्होंने आते ही कमाल भी कर दिया। तिरालीस गेंदों में छब्बीस से रन बनाकर खेल रहे हशमतुल्लाह शहीदी को उन्होंने पवेलियन की राह दिखाई, लेकिन इब्राहिम जादरान को रोक पाना उनके बस की बात नहीं थी। यह खिलाड़ी तो अकेले ही ऑस्ट्रेलिया के छक्के छुड़ाने में लगा हुआ था। अब उनका साथ निभाने के लिए Azmatullah Omarzai आए। उन्होंने आते ही एक के बाद एक दो खतरनाक चौके भी लगाए, लेकिन ज्यादा देर तक वो बैटिंग नहीं कर पाए। अठारह गेंद में केवल बाईस रन बनाकर वो एडम जंपा का शिकार हो गए। चौथे विकेट के बाद तो मोहम्मद नबी को खुद बल्लेबाजी करने आना पड़ा। इसी बीच जोश हेजलवुड की गेंद पर इब्राहिम जादरान ने वो कर दिखाया जिसका हर कोई सपना देखता है। जी हां, वर्ल्ड कप में शतक जड़ने वाले वो इतिहास के पहले अफगानी बल्लेबाज बने, जिनकी अद्भुत बल्लेबाजी पर तो पूरे स्टेडियम में उनके लिए तालियां बजाई गई। इस दरमियान उन्होंने सात बेहतरीन चौके भी लगाए थे। शतक पूरा होते ही वो ऑस्ट्रेलिया पर कहर बनकर टूट पड़े। एक बेहतरीन छक्का उन्होंने एडम जंपा की गेंद पर लगाया। मोहम्मद नबी बारह रन बनाकर जरूर चलते बने, लेकिन उन्हें आउट करना ऑस्ट्रेलिया की बहुत बड़ी गलती साबित हुई, क्योंकि मैदान में उतरे राशिद खान ने आते ही तूफानी बल्लेबाजी करनी शुरू कर दी। छक्के चौके जड़ने लगे और फिर आखिरी ओवर में मिशेल स्टार्क पर जोरदार प्रहार करते हुए चौदह रन बटोर कर टीम के स्कोर को दो सौ इक्यानवे तक पहुंचा दिया। रशीद ने अठारह गेंद खेलकर पैंतीस रन बनाए तो वहीं इब्राहिम ने एक सौ तिरालीस गेंद खेलकर एक सौ उनतीस रन जड़े और ऑस्ट्रेलिया के सामने विशाल स्कोर खड़ा कर दिया। ऑस्ट्रेलिया को यह लक्ष्य हासिल करना आसान नहीं था, गेंदबाजों के सामने इतना आसान नहीं होने वाला था। टीम की तरफ से ओपनिंग की शुरुआत करने डेविड वार्नर के साथ ट्रेविस हेड मैदान पर उतरे। वहीं टीम के लिए दूसरा ओवर फेंकने आए नवीन उल हक ने अपने ओवर की दूसरी गेंद पर ट्रेविस हेड को पवेलियन का रास्ता दिखा दिया और ऑस्ट्रेलिया टीम को चार रनों के स्कोर पर पहला बड़ा झटका लग गया। इसके बाद वार्नर का साथ देने मैदान पर मिशेल मार्श आ गए। इन दोनों बल्लेबाजों ने टीम की पारी को संभाला और बेहद आक्रामक अंदाज में बल्लेबाजी करनी शुरू कर दी। वार्नर खतरनाक अंदाज में बैटिंग कर रहे थे, वहीं मिशेल मार्श भी अफगानिस्तानी गेंदबाजों की जमकर धुनाई कर रहे थे। अपनी टीम के स्कोर को पांच ओवर में उनतालीस रनों तक एक विकेट के नुकसान पर पहुंचा दिया था, लेकिन नवीन उल हक ने एक बार फिर से इन दोनों की जोड़ी पर छठवें ओवर में अटैक किया और मिचेल मार्श को चौथी गेंद पर एलबीडब्ल्यू कर पवेलियन का रास्ता दिखा दिया और ऑस्ट्रेलिया टीम को तिरालीस रनों के स्कोर पर दूसरा बड़ा झटका लगा। अब वार्नर का साथ देने मैदान पर marnus labuschagne आ चुके थे। ये दोनों बल्लेबाज टीम के स्कोर को आगे बढ़ा रहे थे, लेकिन टीम के लिए नौवां ओवर फेंकने आए Azmatullah omarzai ने कमाल की गेंदबाजी करते हुए इस ओवर में अपने पहले ही गेंद पर पहले डेविड वार्नर को पवेलियन का रास्ता दिखाया और फिर अगली गेंद पर जोश इंग्लिश को भी बिना खाता खोले पवेलियन भेजकर ऑस्ट्रेलिया टीम की कमर तोड़ दी। ऑस्ट्रेलिया ने उनचास रनों के ही स्कोर पर अपने चार बल्लेबाज खो दिए। तो फिर गरीबी में आटा गीला marnus labuschagne भी इस नाजुक मोड़ पर केवल चौबीस रन बनाकर रन आउट हो गए। यहां तक कि राशिद खान ने स्टोइनिस को केवल छह रन बनाकर पवेलियन भेजकर ऑस्ट्रेलिया की हार को सुनिश्चित ही कर दिया था, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया ने केवल एक सतासी रनों पर ही अपने छह बल्लेबाजों को गंवा दिया था। अब यहां से कौन सोच सकता है कि ऑस्ट्रेलिया डेढ़ सौ रन भी बना पाएगी, लेकिन सलाम glenn Maxwell को ऐसे ही नहीं पूरी दुनिया उन्हें the big show बोलती है। आज उन्होंने दिखाया है कि आखिर उन्हें ये नाम क्यों मिला है। अकेले मोर्चा संभालते हुए उन्होंने पहले चवालीस गेंद पर अपना अर्धशतक पूरा किया।
तो अपने देखते ही देखते कब उन्होंने अफगानिस्तान के जबड़े से जीत छीन ली पता ही नहीं चला। उन्हें चोट लग गई थी, ठीक से चला भी नहीं जा रहा था, लेकिन जज्बा तो उनमें था अपनी टीम को जीत दिलाने का, और उसने Maxwell को इतिहास का सबसे खतरनाक खिलाड़ी बना दिया। इस खिलाड़ी ने चौके छक्कों की आंधी लाते हुए केवल छिहत्तर गेंद पर अपना तूफानी शतक पूरा किया, तो उसके बाद भी हार मानना उन्होंने सीखा ही नहीं। Maxwell की गाड़ी तब थमी जब ऑस्ट्रेलिया जीत के मुकाम पर थी। देखते देखते 104 गेंद पर 150 रनों का आंकड़ा पार कर लिया और उन्होंने अकेले अफगानिस्तान को रौंद कर पूरी दुनिया में हड़कंप मचा दिया, जिनकी अद्भुत बल्लेबाजी ने तो अफगानिस्तान के सेमीफाइनल के सपने को तोड़ा और ऑस्ट्रेलिया को सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने वाली तीसरी टीम बनाया। तो दोस्तों, सच में Maxwell ने तो अपने बल्ले से जलवा दिखा दिया, लेकिन अब आपको क्या लगता है कि भारत का सेमीफाइनल किसके खिलाफ होना चाहिए, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया या फिर पाकिस्तान? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें।